हेलो एवरीवन, दोस्तों आज के इस वीडियो में हम इस बोर्ड की वायरिंग करने वाले हैं जिसमें हमारे तीन सॉकेट, एक स्विच और एक इंडिकेटर लगा हुआ है। तो इस तरह के बोर्ड के कनेक्शन हम किस तरह से करते हैं वो सब इस वीडियो में बताने वाले हैं। अगर चैनल पर पहली बार आए तो सब्सक्राइब कर लेना। तो चलो दोस्तों वीडियो को स्टार्ट करते हैं।
तो दोस्तों ये है वो बोर्ड जिसके हम कनेक्शन करने वाले हैं, जिसमें तीन फाइव पिन सॉकेट, एक स्विच, एक इंडिकेटर लगा हुआ है, ठीक है। तो इस बोर्ड की हम वायरिंग करने वाले हैं और ये बोर्ड है दोस्तों हमारा मॉडुलर, ठीक है ना। अगर आप भी इस तरह की वीडियोस देखना पसंद करते हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं, ठीक है। तो ये लिया हमने सबसे पहले येलो कलर का वायर। और वायर लेने के बाद में ये जो दोस्तों आप देख रहे हैं हमारे five pin socket, five pin socket के दो पॉइंट होते हैं। एक दो दोस्तों ये जो हमारा एल वाला पॉइंट है हम इसे कनेक्ट करेंगे, ठीक है ना। ये जो दोस्तों दो पॉइंट है नीचे, एक लाइन का एक न्यूट्रल का, ऊपर जो होता है ये होता है हमारा अर्थिंग का, ठीक है। तो ये हमारा एल वाला पॉइंट है, एल वाले पॉइंट पर हम इसे येलो कलर के वायर को लगा करके अपने टाइट कर देंगे, ठीक है ना, प्रॉपर तरीके से, ठीक है। तो ये हमारा लग गया। अब उसके बाद में ये दोस्तों हमारा दूसरा फाइव पिन सॉकेट है। दूसरे फाइव पिन सॉकेट के ये जो एल वाला पॉइंट है, जैसे हमने पहले वाले पर कनेक्ट किया ऐसे ही हमें सेकंड वाले पर कनेक्ट करना है, क्योंकि दोस्तों एक स्विच से हम तीन सॉकेट अपने रन कराने कराने वाले हैं, ठीक है ना। इस स्विच से, एक स्विच से ही हमारे तीनों सॉकेट वर्क करेंगे, ठीक है। अगर आपको दोस्तों इस तरह की वीडियोस देखना पसंद है तो मेरे चैनल पर जा कर के देख सकते हैं, क्योंकि मैं इस तरह की वीडियोस बनाता रहता हूँ, ठीक है। तो ये हमने वायर को लिया और इसके ये जो सेकंड वाला फाइव पिन सॉकेट है इसके भी एक पॉइंट पर लगा करके वायर को और हम इसे टाइट कर देंगे। तो ये हमने ले लिया वायर को और हम इसे टाइट कर देंगे। प्रॉपर तरीके से दोस्तों टाइट करना है आपको, ताकि बाद में हमें कोई दिक्कत ना हो। तो ये दोस्तों देखिए हमारा लग गया है। पहले हमने इस पर लगाया, उसी तरह से इस पर लगाया। अब ये दोस्तों दूसरा है, तीसरे नंबर का फाइव पिन सॉकेट है, इसके भी एल वाले पॉइंट पर हम इसे लगाएंगे, ठीक है। दोस्तों वीडियो को पूरा देखना, एंड तक देखना। आप इस, अगर आप इस तरह की बोर्ड की वायरिंग सीखना चाहते हैं तो वीडियो को पूरा एंड तक देख लेना, आपकी समझ में आ जाएगा, ठीक है। तो ये तीसरा फाइव पिन सॉकेट का एल वाला पॉइंट है, हम इसे यहाँ पर कनेक्ट कर देंगे। तो ये दोस्तों हमने टाइट कर दिया, ये दोस्तों हमारा हो गया, ठीक है। दोस्तों एक बार वायर को आपको खींच करके भी देख लेना है, ठीक है, कि कोई दिक्कत तो नहीं है। तो दोस्तों ये इंडिकेटर है हमारा, इंडिकेटर के दो वायर हैं। तो ये जो इंडिकेटर का एक वायर है हम इसे अपने इसी इसके साथ में ही हम इसे लगा लेंगे, ठीक है ना। क्योंकि दोस्तों हमारे जो इंडिकेटर होता है उसे न्यूट्रल फेस दोनों चाहिए। और ये जो दोस्तों दूसरा येलो कलर का वायर है ये है दोस्तों हमारा मेन फेस, ठीक है ना। तो ये मेन फेस है और ये हमने एक इंडिकेटर का वायर ले लिया और ये जो हमारे पीछे से फाइव पिन सॉकेट के वायर आए हैं तीनों को एक साथ जोड़ करके हम ये जो स्विच है हमारा, स्विच के एक पॉइंट पर हम इसे लगा देंगे।
ये हमने यहाँ पे लिया और वायर को लगा दिया। तीनों को दोस्तों एक जगह करके हमने तब लगाया है, ठीक है ना। एक ये हमारा मैन फेस है, ठीक है, एक हमारा इंडिकेटर का वायर है और ये जो वायर आ रहा है पीछे से फाइव पिन socket का एक ये है, ठीक है। तो तीनों को एक साथ ले करके हमने इसे कनेक्ट कर दिया। तो दोस्तों ये वायर को आपको अच्छे से लगाना है। दोस्तों देखिए मैंने खींच करके देखा तो वायर निकल गया, तो हम इसे दोबारा से अच्छे से लगाएंगे। दोस्तों वायरिंग करने में भले ही आपको थोड़ा समय लग जाए, पर वायरिंग को आपको अच्छे से प्रॉपर तरीके से करना है, ठीक है। ये दोस्तों वायर को हमने तीनों को एक जगह कर लिया अच्छे से। अब हम इसे फिर से लगाएंगे। ये हमने लिया और लगा दिया, ठीक है। दोस्तों मैंने पहले भी इस बोर्ड की वायरिंग की हुई है अपने वीडियोस में, ठीक है ना। वो वीडियोस अगर आपने नहीं देखी तो मेरे चैनल पर जा कर के देख सकते हैं, ठीक है। क्योंकि मैं इस तरह की दोस्तों वीडियोस बनाता रहता हूँ। अगर आपको भी इस तरह की वीडियोस देखना पसंद है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लेना। तो दोस्तों ये हमारा वायर लग गया, ठीक है। तो उसके बाद ये हमने ले लिया है ब्लैक कलर का वायर जो कि है हमारा न्यूट्रल, ठीक है। तो ये जो हमारा फाइव पिन socket है तीसरे नंबर फर्स्ट नंबर का, इसके भी ये जो दूसरा पॉइंट बच चुका है हम इस पर इसे लगाएंगे, ठीक है। ये हमने इसे यहाँ पर लगा लिया और लगा करके टाइट कर दिया। दोस्तों इसमें हम आपको सप्लाई लगा करके सब दिखाएंगे इसमें बोर्ड में कि हमारा ये वर्क कर रहा है नहीं कर रहा है। तो वीडियो को पूरा एंड तक देखना, ठीक है ना। इसे हम आपको दिखाएंगे टेस्ट करके भी कि हमारा वर्क कर रहा है या कि नहीं कर रहा है, ठीक है। तो वीडियोस को बस आपको पूरा देखना है, एंड तक देखना है, तो आप आ, सीख जाएंगे, ठीक है ना। तो हमने यहाँ पहले इस पॉइंट पर लगा रहा, अब ऐसे ही हमें ये दूसरे नंबर का फाइव पिन socket है, इसके भी एंड वाले पॉइंट पर हम इसे वायर को लगा देंगे। ये हमने यहाँ पर लिया वायर को और अच्छे से लगा दिया, ठीक है। ये हमने टाइट कर दिया। अब दोस्तों ये जो वायर है हमारा ये वाला, अब इसके साथ में हम ये जो हमारा मैन न्यूट्रल है इसे हम इसे कनेक्ट कर लेते हैं। जो दो दूसरा वायर है हमारा ये हमारा मैन न्यूट्रल, और ये दोस्तों हमें एक इंडिकेटर का वायर भी लगाना है इसके साथ में, ये जो हमारा बच गया है, क्योंकि हमारे इंडिकेटर और न्यूट्रल फेस दोनों चाहिए तब ये हमारा वर्क करता है, ठीक है। तो इसे हम अपने न्यूट्रल पॉइंट के साथ में कनेक्ट कर लेते हैं। जो ब्लैक कलर का वायर है ये हमारा न्यूट्रल है, तो इसे भी हम इसके साथ में लगा लेते हैं, ठीक है। तो हमने इसे तीनों को एक साथ किया। तो दोस्तों ये जो हमारा इंडिकेटर का वायर है ये हमारा थोड़ा छोटा है, ठीक है ना। तो ये यहाँ तक नहीं आ पा रहा है जहाँ पे हमें ये फाइव पिन socket के पॉइंट में लगाना है। तो हम क्या करेंगे, एक वायर का टुकड़ा लेंगे और वायर का टुकड़ा लेकर के इसमें कनेक्ट करेंगे, ठीक है ना। दोस्तों जब भी आपका वायर थोड़ा छोटा हो जाता है इस तरह की जगह पर आप वायर का टुकड़ा लेकर के लगा सकते हैं और बाद में अच्छे से टेपिंग कर सकते हैं। तो हमने एक वायर का टुकड़ा लिया है ब्लैक कलर का ये, ठीक है ना। तो ये हम अपने इसे जो न्यूट्रल का वायर है, ये जो हमारा छोटा पड़ रहा था, हम इसे इसे लगा देंगे, ठीक है ना। इसमें लगा देंगे, लगाने के बाद में बाद में टेपिंग कर देंगे। तो ये अब हमारा अच्छे से आ जाएगा, ठीक है ना, कोई दिक्कत नहीं होगी, ठीक है। ये हमने यहाँ पर लगा करके इसे टाइट कर देंगे। तो इसे हम थोड़ा पहले लूज़ करते हैं, लूज़ करने के बाद में ये हमारा थोड़ा अच्छे से आ जाएगा। हाँ दोस्तों, सभी पॉइंटों को आपको टाइट करना है प्रॉपर तरीके से। दोस्तों इस बोर्ड में हम अपने अर्थिंग का वायर नहीं लगाने वाले हैं, आप लगा भी सकते हैं, नहीं भी लगा सकते हैं, वो आपके ऊपर बात है, तो हम नहीं लगा रहे हैं, ठीक है। अगर आप अर्थिंग का वायर लगाना चाहते हैं तो जो हमारे ऊपर वाले पॉइंट है फाइव पिन सॉकेट के, आप इसमें लगा सकते हैं, ठीक है। तो हमने वायर को इन्हें अच्छे से तीनों को एक जगह कर लिया। करने के बाद में हम इसे इसमें लगा करके टाइट कर देंगे। ये दोस्तों हमने वायर को अच्छे से यहाँ पे पकड़ लिया। पकड़ने के बाद में अच्छे से लगाएंगे, टाइट करेंगे प्रॉपर तरीके से। तो ये हमारा दोस्तों टाइट हो गया। ये दोस्तों देखिए आप, ये हमारा टाइट हो गया। दोस्तों ये पीछे से वायर हमारा जो इंडिकेटर का वायर है फिर से निकल गया है, तो हम इसे पहले यहाँ टाइट कर लेते हैं, उसके बाद में हम इसे दोबारा से लगाएंगे इसके साथ में। दोस्तों हम इसमें बाद में टेपिंग भी कर देंगे। तो हमने टेप लिया है, टेप लेने के बाद में ये दोस्तों हमने इसे वायर को अच्छे से छील लिया। छीलने के बाद में ये दोस्तों हमने इसे एक जगह कर दिया, ठीक है। क्योंकि ये वायर हमारा थोड़ा छोटा पड़ रहा था इसलिए हमने ये वायर का टुकड़ा लगाया है। और अब, अब इसमें हम यहाँ पर टेपिंग कर देंगे। तो हमने टेप ली है, बिजली वाली टेप बोलते हैं इसे दोस्तों, ठीक है ना। किसी भी इलेक्ट्रॉनिक शॉप पर आपको मिल जाएगी, आप जानते हो, ज़्यादा महंगी नहीं आती है, ठीक है ना। तो हमने वायर को अच्छे से लिया एक जगह और लगा करके हम इसे यहाँ पे टाइट कर देंगे। ये यहाँ पे अच्छे से दोस्तों प्रॉपर तरीके से लगा करके आपको टाइट करके लगाना है, अपने इसे टेपिंग करनी है हमें, ठीक है। तो हमने टेपिंग को अच्छे से कर रहे हैं दोस्तों, ताकि बाद में कोई हमें दिक्कत ना हो, ठीक है। तो हमने ये इतनी हमें काफ़ी है, तो अब हम इसे अच्छे से वायर पर ही लगा देंगे, ठीक है। तो ये दोस्तों हमारी वायर पर अच्छे से लग गई, ठीक है। तो हमारी प्रॉपर वायरिंग दोस्तों हो चुकी है बोर्ड की। ये दोस्तों देख सकते हो यहाँ पे न्यूट्रल गया, न्यूट्रल से यहाँ पे अगले पॉइंट पर, अगले से तीसरे पर, ठीक है ना। तो तीनों पॉइंट पर हमने ये जो फाइव पिन सॉकेट है लगाना ज़रूरी है। ये हमारा फेस का वायर है, येलो कलर का जो वायर है, ठीक है ना, जो कि हमारे फाइव पिन सॉकेट पर भी गया हुआ है। तो वायरिंग हमारी दोस्तों इसकी कंप्लीट हो चुकी है। अब इसे दोस्तों बोर्ड को हम बंद करेंगे अपने, ठीक है। तो इसे बोर्ड को हम बंद कर लेते हैं।
इसे वायर को अच्छे से अंदर करेंगे और अंदर करने के बाद में वायर इसे बंद करके बोर्ड को अब इसमें दोस्तों हम अच्छे से अपने आगे की तरफ चार पेच दिए गए हैं अपने इसमें लगा देंगे, ठीक है ना। तो एक एक करके हमें चारों पेच को लगा लेना है, ठीक है। तो ये पहले वाला हमने लगा करके यहाँ पे टाइट कर दिया। उसके बाद में दोस्तों आपको इसे टेस्ट करके भी दिखाएंगे कि ये हमारा वर्क कर रहा है कि नहीं कर रहा है, ठीक है। तो हमने दूसरे वाला भी लगा दिया। दोस्तों वीडियो में एंड तक बने रहना, आपको इसकी आ, टेस्टिंग भी दिखाएंगे कि हमारा वर्क कर रहा है कि नहीं कर रहा है। तो ये हमारा ये भी लग गया। दोस्तों सभी को आपको अच्छे से लगाना है, ठीक है ना। तो हमने लगा करके सभी को टाइट कर दिया। ये भी हमारा लग गया, ठीक है। ये दोस्तों देखिए इसकी वायरिंग कंप्लीट हो चुकी है, बोर्ड हमारा एकदम कंप्लीट है। अब दोस्तों हम इसमें आपको सप्लाई दे करके दिखाते हैं। तो सबसे पहले हम ये वायर हैं इन्हें छील लेते हैं, ठीक है, जो कि हमारे न्यूट्रल फेस हैं। तो इनमें अभी हम आपको सप्लाई दे करके भी दिखाएंगे ये हमारा बोर्ड वर्क कर रहा है कि नहीं कर रहा है। तो न्यूट्रल वाला पॉइंट हमने छील लिया है, ये फेस वाला है येलो कलर का। तो इन्हें अब थोड़ा हम अच्छे से कर लेते हैं, ठीक है। तो ये हमने थोड़ा थोड़ा सा मोड़ लेंगे ताकि हमें अच्छे से इसमें हमारी सप्लाई में कनेक्ट हो जाए। तो दोस्तों हम इसके वायर लगा लेते हैं अभी, और अभी आपको दिखाएंगे कि हमारा वर्क कर रहा है बोर्ड या नहीं कर रहा है, ठीक है। अभी भी अभी आप देखते रहना दोस्तों, अभी आपको दिखाने वाले हैं। तो दोस्तों देखिए ये हम सप्लाई के वाले अपने लगा दिए हैं और अब आप देखिए इसमें, ये दोस्तों देखिए हमारी सप्लाई आ चुकी है, ठीक है। तो दोस्तों ये देखिए ये हमारा बोर्ड वर्क करने लगा है, तीनों socket में हमारी सप्लाई आ गई है। तो दोस्तों वीडियो को लाइक कर देना, मिलता है किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।